एक फ्राइड राइस इस तरह से एक बर बना के खाएंगे तो अब लोग बिल्कुल दुकान जाना ही भूल जाएंगे नमस्कार मैं सिप्रविश्यकर्मा आजाई हूँ एक फ्राइड राइस बनाने जो बहुती इजी है आसान बहुती कम समान से मैं बनाऊंगी देखिए मैं पानी गरम करके रखी हूँ एर राइस को मैं भीगा कर रखी थी इसको मैं गरम पानी में मैं डाल दे रही हूँ अब मैं इसे थोड़ा गरम मसाला मैं इसमें टाइट करूंगी थोड़ा गरम मसाला मैं इसमें एट कर दे रही हूँ तोड़ा नमक भी मैं डाल दी नमक गड़ा मसाला अच्छी तरह से मैं चला दी चला कर मैं इसको दस मिनट तक बॉयल होने के लिए मैं छोड़ दूंगी दस मिनट हो गया है देखिए मैं 80% चाबल को मैं बॉयल की हूँ जब पूरा मैं बॉयल नहीं की हूँ 80% गड़ा बॉयल की हूँ अब मैं इसका पानी सारा निकाल दूंगी पूरा एकदम देखिए कितना सुन्दर खिला खिला राइस दिख रहा है अब मैं कराई गरम कर ली गराई गरम करके थोड़ा ओयल डाल दी ओयल डाल के मैं तीन अंडा को इसको फ्राई करूंगी और इसको मैं अभी नहीं चलाऊंगी थोड़ा अस्ते चलाऊंगी ताकि लचे दार खुर्जी अंड़ा खुर्जी बनकर रेडी हो झाए अब मैं इसमें थोड़ा सा काली मिर्च नमाग और लाल मिर्ची का पाउडर मैं डाल कर इसको अच्छी तरह से लाल करके रखूंगी इसको अलग साइड में रख दूंगी प्रेंड़ अप लोगो वीडियो कैसे लग रहिए बताएं थोड़ा और मैं इस बाप फिर एक के दुसरा पैन गरम की गरम करके मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डाल दी रही हूँ जीरा थोड़ा सा लाल हो जाए अब मैं थोड़ा सा इसमें कटा हुआ लहसुन को मैं डाल दी कटा हुआ लश्und थोड़ा सा सुनहरा हो जाने पर मैं थोड़ा प्याаж टाल दी प्याज़ को भी मैं थोड़ा सा सुनहरा करकर रखँगी गोल्डेन ब्राउन कर लूँगी और इसका बाद मैं तोड़ा इसमें एक एक करके सारा स्बजी मिला ओंगी थोरा गाज़त डृप हो ओड़िन अब ओर थोरा से इसमें ऑपने ऑड़ कर Dिति लिए जी के साथंथ साला आठों करिए अच्छी तरह से लाल हो चाई अपना स्वाद अनुसार हारी मृर्च काट कर डाल दीजिए अबै थोड़ा टमाटर भी मैं थोड़ा काट कर चोड़ा चोड़ा रखी थी उसको भी मैं थोड़ा डाल दे रही हूँ थोड़ा अद्रक भी चोड़ा चोड़ा काट कर रखी थी उसको भी मैं डाल दी नमक स्वाद अनुसार डाले क्योंकि चावल में इसको मिला दे रही हूं अभ मैं उपर से भात मिला दे रही हूं अच्छी तरह से राईस सारा मिल दे राइस मैं इसको मिला बहुत अच्छा आया है अब उपर से मैं अंडा बुर्जी में डाल दे रही हूँ ताकि अंडा भुर्जी डाल कर मैं गार्निसिंग कर दी फ्रेंड्स देखिए कितना सुन्दर बन कर रेडी हो गया है इसका खुस्बू बहुत अच्छा आ रही है उपर से मैं थोड़ा धनिया पत्ता गार्निसिंग कर दी और अंडा बुर्जी के साथ मैं इसका गार्णिसिंग कर रही हूँ एक खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ही इजी है बनाने में कोई भी बना के खा सकता है जब मन तब आप लोग बना के खाएं और इंजॉय करें देखिए मैं ओमलेट के साथ और खीरा के साथ मैं गार्णिसिंग कर दे रही हूँ प्लीज आप लोगो वीडियो कैसी लग रही है लाइक, सेयर, कॉमेंट करें और सस्क्राइब करें वीडियो अच्छी देखने के लिए अच्छी देखने करें